बिग बॉस सीजन 14 में शोकिन ट्विस्ट आ चुका है ट्विस्ट है कि निशान्त मलकानी को एक ही दिन के अंदर कैप्टेंसी पद से हटा दिया गया है बिग बॉस निशान्त मलकानी से कहते हैं कि उन्होंने कैप्टें के पद पर रहते हुए कई गलतियां की है उन्हें लगता है कि वह कैप्टेंसी के लायक नहीं है जिसके बाद बिग बॉस निशान्त को कैप्टेंपद से हटा देते हैं इसके बाद निशान अपनी गलतियों को लेकर जैस्मिन और अभिनव से चर्चा करते हैं सबसे पहले निकीत अबोली ने नियम का उलंगन किया जिसके बाद वे रुबीना की सला पर चल पड़े दूसरी गलती कैप्टन बनने के तुरन बाद वो नेक्स नॉमिनेशन पर चर्चा करते हुए दिखाई दिये तीसरी गलती वो घर के सारे काम करवा रहे हैं जबकि निशान से कहा गया था कि वो घर के काम खुद नहीं करेंगे बलकि सबसे करवाएंगे उनकी चौथी गलती ये थी कि पवित्रा का देर से सोकर उठना और पांच्वी गलती माइक ना पहनना और इंग्लिश में बात करना ये वो गलतियां थी जो बिग बॉस ने गिनवाई जिनकी वज़ा से निशान को कैप्टन सी पद से हटा दिया गया वही नवरात्री के अफसर पर घर के अंदर का नजारा बदला हुआ देखने को मिला मशूर बेहनों की सिंगर जोडी प्रीती और पिंकी बिग बॉस के घर में खुपसूरत समाबांती नजर आए घरवाले नवरात्री के रंग में पूरी तरह से रंगे हुए दिखे तंबोली को करारा जटका लगेगा सलमान खान जान कुमार सानों को लेकर कुछ ऐसे खुलासे करेंगे जिसे सुनकर निकी तंबोली बेहत हैरान हो जाएंगे सल्मान निकी के सामने उनके खास दोस जान कुमार की दोस्ती पर सवाल उठाते दिखेंगे दरसल बीते दिनों दोस्ती के बड़े-बड़े दावे करने वाले जान कुमार कहते हुए नजर आये थे कि मैं पागल नहीं हूँ जो निकी और राहुल को कैप्टन बनने दूंगा। जिसके बार निकी गुस्य से भड़क जाती हैं और जान से कहती हैं कि अब उन्हें कोई सफाई नहीं चाहिए। निकी सल्मान से कहती हैं कि जान उनसे अक्सर कहते हैं कि वह दोस्त हैं दोस्त हैं लेकिन वह दोस्त नहीं हैं असल मेवे एक ठोके बाज हैं।